ओम श्री परमात्मने नमः। इस चराचर जगत के सहित जो परमात्मा का स्वरूप है, वह सगुण है। इससे अतीत जहाँ चराचर संसार नहीं है, जो केवल है, वह गुणातीत है। सगुण के भी दो भेद हैं, साकार और निराकार। जैसे पृथ्वी के दो भेद हैं, गंध निराकार है और पुष्प साकार है। जिस तरह अग्नि अप्रकट रूप में निराकार और प्रकट रूप में साकार है, जैसे जल आकाश में परमाणु रूप में निराकार तथा बादल, बूंद और ओले के रूप में साकार है और वह निराकार जल ही साकार रूप से प्रकट होता है, इसी प्रकार सर्वव्यापी सगुण परमात्मा निराकार रूप में रहते हुए ही साकार रूप से भी गुणों के सहित संसार में प्रकट होते हैं। जैसे तेज जल पृथ्वी के निराकार और साकार रूप दो दो होने पर भी वस्तुतः एक ही है, उनमें कोई भेद नहीं है। इसी प्रकार परमात्मा के निर्गुण निराकार, सगुण निराकार और सगुण साकार रूप में कोई भेद नहीं है। सब मिलकर ही एक समग्र रूप है। इसी बात को आदि से भगवान ने गीता सातवां अध्याय तीसवां श्लोक में कहा है कि साधि भूताधि दैवम माम साधि यज्ञम च ए विदुः। इसका नाम समग्र ब्रह्म है, यही पुरुषोत्तम है। ऐसा जो प्रभु का स्वरूप है वही उपासनीय है। यदि कोई पुरुष सगुण को छोड़कर केवल निर्गुण की उपासना करता है तो वह भी उसी परमेश्वर की उपासना करता है। सगुण में भी जो निराकार या साकार किसी भी रूप की उपासना करता है तो वह भी परमात्मा की ही उपासना करता है। और ऐसी उपासना करने वाले सभी उपासक अंत में उसी परमात्मा को प्राप्त हो जाते हैं। किंतु इस ब्रह्म के समग्र रूप को अच्छी प्रकार समझकर जो उपासना करता है वह सर्वोत्तम है, क्योंकि उसको परमात्मा की प्राप्ति सुगमता से और अति शीघ्र हो जाती है। यदि कहा जाए कि फिर जीव आत्मा और परमात्मा में क्या भेद है, तो इसका उत्तर यह है कि जीव आत्मा उपासक है और परमात्मा उपास्य है। परमात्मा राग द्वेष आदि अवगुण, पुण्य पाप आदि कर्म और हर्ष शोक आदि विकारों से सर्वथा और सर्वथा रहित है और जीव में अज्ञान के कारण इन सब का संबंध है। प्रभु की कृपा से प्रभु के तत्व का ज्ञान होकर इन सब का संबंध छूट सकता है। अज्ञान के कारण ही ये सब हैं और इनका अभाव प्रभु के तत्व ज्ञान से होता है। प्रभु के तत्व का यथार्थ ज्ञान कर्म योग, भक्ति योग, ज्ञान योग आदि साधनों के द्वारा होता है।
यदि कहो कि परमात्म तत्व के यथार्थ ज्ञान होने के उत्तर काल में भेद रहता है या अभेद, तो इसका उत्तर यह है कि साधक जिस प्रकार समझता है वैसी ही उसको प्रतीति होती है। यदि कहो कि जब तक प्रतीति होती है तब तक तो वह उसकी धारणा ही है। इन दोनों का जो फल है, जिसको परम तत्व की प्राप्ति, परमात्मा की प्राप्ति कहा जाता है, जिसको वेद अनिवर्चनीय स्थिति बतलाते हैं, उस स्थिति के बाद की बात हम पूछते हैं तो इसका उत्तर यह है कि जिस स्थिति को वेदों ने ही अनिवर्चनीय बतलाया है, उसको फिर दूसरा कौन कैसे बतला सकता है। अतः यही समझना चाहिए कि वह स्थिति बतलाई नहीं जा सकती। यदि कहा जाए कि जब वह स्थिति बतलाई नहीं जा सकती तब उस स्थिति के अस्तित्व में ही क्या प्रमाण है, तो इसके उत्तर में यह कहना होगा कि उसके लिए प्रमाण की आवश्यकता नहीं है, वह स्वतः प्रमाण है। सबसे बढ़कर बात उसके लिए यह है कि उसी से समस्त प्रमाणों की और सबके अस्तित्व की सिद्धि होती है। वेद शास्त्र और महात्माओं का अनुभव उसको प्रत्यक्ष बतलाता है। सब वेदों का प्रधान लक्ष्य उस, उसी की प्राप्ति के लिए है। वही अनिवर्चनीय वस्तु है, वह पुरुष है और उसकी शक्ति प्रकृति है। तीनों गुण उस प्रकृति के कार्य हैं। वेदांत और सांख्य ने प्रकृति को तीनों गुणों की साम्यावस्था माना है। तीनों गुणों की साम्यावस्था को ही उसका स्वरूप माना है, किंतु भगवान ने गीता में गुणों को प्रकृति का कार्य बतलाया है। जैसे वेदांत शास्त्र प्रकृति को अनादि और शांत मानता है, सांख्य और योग शास्त्र प्रकृति को अनादि और नित्य मानते हैं। भगवान ने गीता में प्रकृति को अनादि तो बतलाया है, परंतु नित्य नहीं बतलाया। नित्य वस्तु तो एक सनातन चेतन अव्यक्त को ही बतलाया है। भगवान ने प्रकृति के लिए शांत और अनित्य भी नहीं कहा, इसलिए इसको अनिवर्चनीय ही मानना चाहिए। भगवान ने प्रकृति को प्रथम तो नित्य इसलिए नहीं बतलाया कि नित्य वस्तु तो एक अनादि सनातन अव्यक्त परमात्मा ही है। दूसरे प्रकृति को नित्य बतलाने से ज्ञान मार्ग की सिद्धि ही नहीं होती। इसी प्रकार भगवान ने प्रकृति को अनित्य भी प्रथम तो इसलिए नहीं बतलाया कि महाप्रलय के समय समस्त दृश्य वर्ग वर्ग के प्रकृति में विलीन होने पर भी प्रकृति रहती है और महासर्ग के आदि में उसी प्रकृति से परमात्मा के साकाश द्वारा पुनः दृश्य की उत्पत्ति होती है, जिससे उसका नित्य सा प्रतीत होना सिद्ध है। और दूसरे, यदि प्रकृति को अनादि और शांत या अनित्य बतला दिया जाता तो भक्ति मार्ग का महत्व ही क्या रह जाता। अतः भगवान को दोनों ही मार्ग अभिप्रेत हैं और इसलिए उन्होंने प्रकृति को ना तो स्पष्ट शब्दों में नित्य कहा और ना अनित्य ही ही।
इससे यह सिद्ध होता है कि प्रकृति अनिवर्चनीय है। परमात्मा के तत्व का ज्ञान होने के बाद तो योग और सांख्य शास्त्र के अनुसार भी चेतन जीवात्मा के साथ प्रकृति के संबंध का अत्यंत विच्छेद हो जाता है। अस्तु सभी सिद्धांतों के अनुसार आत्म तत्व का साक्षात्कार होने के उपरांत केवल अवस्था हो जाती है, यानी फिर कार्य सहित इस प्रकृति के साथ कुछ भी संबंध नहीं रहता। वेदांत शास्त्र कहता है कि एक विज्ञानानंद घन ब्रह्म के अतिरिक्त और कोई वस्तु है ही नहीं। सांख्य और योग शास्त्र कहते हैं कि आत्मज्ञान के उत्तर काल में भी प्रकृति है तो सही, पर जिसको आत्मा का साक्षात्कार हो गया है उसका प्रकृति से कोई संबंध नहीं रहता। वस्तुतः परिणाम में एक ही बात हुई, साक्षात्कार होने के बाद प्रकृति से संबंध कोई नहीं मानते, और जब संबंध ही नहीं तब वह रहे भी तो कोई आपत्ति नहीं, और ना रहे तो भी कोई आपत्ति नहीं। स्वप्न से जागने के बाद स्वप्न के संसार से कोई संबंध नहीं रहता, फिर चाहे वह स्वप्न का संसार कहीं रहे भी तो क्या आपत्ति है। इससे यह सिद्ध होता है कि जब तक संसार की प्रतीति है और इसके साथ संबंध है, तब तक चेतन और जड़ या दृष्टा और दृश्य अथवा ज्ञाता और ज्ञेय नामक पुरुष और प्रकृति दो पदार्थ हैं और इन्हीं से सबका विस्तार है। किंतु जब संसार की प्रतीति नहीं होती, संसार से सदा के लिए संबंध विच्छेद हो जाता है, तब परमात्मा की प्राप्ति होती है। उसके उत्तर काल की अवस्था का वर्णन कोई भी नहीं कर सकता। अतएव यथार्थ में यह बात है कि जिसको परमात्मा की प्राप्ति हो जाती है, वही पुरुष उस बात को यथार्थ समझता है। इसलिए हम लोगों को परमात्मा की प्राप्ति के लिए तो के लिए जी तोड़ प्रयत्न करना चाहिए। मैं कौन हूँ और मेरा क्या कर्तव्य है? प्रत्येक मनुष्य को विचार करना चाहिए कि मैं कौन हूँ और मेरा क्या कर्तव्य है। मैं नाम, रूप, देह, इंद्रिय, मन या बुद्धि हूँ या इनसे कोई भिन्न वस्तु हूँ। विचार पूर्वक निर्णय करने से यही बात ठहरती है कि मैं नाम नहीं हूँ। मुझे आज जय दयाल कहते हैं, परंतु जब प्रसव हुआ था उस समय इसका नाम जय दयाल नहीं था। यद्यपि मैं मौजूद था, घर वालों ने कुछ दिन बाद नामांकन किया। उन्होंने उस समय जय दयाल नाम रखकर महादयाल रखा होता तो आज मैं महादयाल कहलाता और अपने को महादयाल ही समझता। मैं न पूर्व जन्म में जय दयाल था, न गर्भ में जय दयाल था और न शरीर नाश के बाद जय दयाल रहूँगा। यह तो केवल घर वालों का निर्देश किया हुआ सांकेतिक नाम है। यह नाम एक ऐसा कल्पित है कि जो चाहे जब बदला जा सकता है और उसी में उसका अभिमान हो जाता है। जो विवेकवान पुरुष इस रहस्य को समझ लेता है कि मैं नाम नहीं हूँ, वह नाम की निंदा स्तुति कदापि सुखी दुखी नहीं होता।
जब मनुष्य नाम के निंदा स्तुति में सम नहीं है, निंदा स्तुति में सुखी दुखी होता है, तब वह नाम न होने पर भी नाम बना बैठा है, जो सर्वथा भ्रमपूर्ण है। जो इस रहस्य को जान लेता है उसमें इस भ्रम की गंध मात्र भी नहीं रहती। इसलिए श्री भगवान ने तत्ववेत्ता पुरुषों के लक्षणों को बतलाते हुए उन्हें निंदा और स्तुति में सम बतलाया है। फिर यह प्रसिद्ध भी है कि जय दयाल मेरा नाम है, मैं जय दयाल नहीं हूँ। इससे यह सिद्ध हुआ नाम मैं नहीं हूँ। इस प्रकार रूप देह भी मैं नहीं हूँ, क्योंकि देह जड़ है और मैं चेतन हूँ। देह क्षय, वृद्धि, उत्पत्ति और विनाश धर्म वाला है, मैं इससे सर्वथा रहित हूँ। बालकपन में देह का और ही स्वरूप था, युवापन में दूसरा था और अब कुछ और ही है। किंतु मैं तीनों अवस्थाओं को जानने वाला तीनों में एक ही हूँ। किसी पुरुष ने मुझको बाल्यावस्था में देखा था, अब वह मुझसे मिलता है तो मुझे पहचान नहीं सकता। देह का रूप बदल गया, शरीर बढ़ गया, मूछें आ गईं, इससे वह नहीं पहचानता, किंतु मैं पहचानता हूँ। मैं उससे कहता हूँ, आपका शरीर युवावस्था से वृद्ध होने के कारण उसमें कम अंतर पड़ा है, इससे मैं आपको पहचानता हूँ। मैंने आपको अमुक जगह देखा था, उस समय मैं बालक था, अब मेरे शरीर में बहुत परिवर्तन हो गया, अतः आप मुझे नहीं पहचान सके। इससे यह सिद्ध होता है कि शरीर मैं नहीं हूँ, किंतु शरीर मैं हूँ ऐसा अभिमान भी पूर्वोक्त नाम के समान ही सर्वथा भ्रमपूर्ण है। जो पुरुष इस रहस्य को जानते हैं वे शरीर के मानापमान और सुख दुख में सर्वथा सम रहते हैं, क्योंकि वे इस बात को समझ जाते हैं कि मैं शरीर से सर्वथा पृथक हूँ। इसलिए तत्ववेत्ताओं के लक्षणों में भगवान कहते हैं, समः शत्रौ च मित्रे च तथा मानपमानयो। गीता बारहवां अध्याय अठारहवां श्लोक। अतएव विचार करने से यह प्रत्यक्ष सिद्ध होता है कि यह जड़ शरीर मैं नहीं हूँ, मैं इस शरीर का ज्ञाता हूँ। और प्रसिद्ध भी यही है कि शरीर मेरा है। मनुष्य भ्रम से ही शरीर में आत्माभिमान करके इसके मान अपमान और सुख दुख से सुख दुखी होता है। इसी तरह इंद्रियाँ भी मैं नहीं हूँ। हाथ पैरों के कट जाने, आँखें नष्ट हो जाने और कानों के बहरे हो जाने पर भी मैं ज्यों का त्यों पूर्ववत रहता हूँ, मरता नहीं। यदि मैं इंद्रिय होता तो उनके विनाश में मेरा विनाश होना संभव था। अतएव थोड़ा सा भी विचार करने पर यह प्रत्यक्ष प्रतीत होता है कि मैं जड़ इंद्रिय नहीं हूँ, वरन इंद्रियों का दृष्टा या ज्ञाता हूँ।
इस प्रकार मैं मन भी नहीं हूँ। सुषुप्ति काल में मन नहीं रहता, परंतु मैं रहता हूँ। इसलिए जागने के बाद मुझको इस बात का ज्ञान है कि मैं सुख से सोया था। मैं मन का ज्ञाता हूँ। दूसरों की दृष्टि में भी मैं भी मन के अनुपस्थिति काल में सुषुप्ति या मूर्छित अवस्था में मेरी जीवित सत्ता प्रसिद्ध है। मन विकारी है, इसमें भांति भांति के संकल्प विकल्प होते रहते हैं। मन में होने वाले इन सभी संकल्प विकल्पों का मैं ज्ञाता हूँ। खान पान, स्नान आदि करते समय यदि मन दूसरी ओर चला जाता है तो उन कामों में कुछ भूल हो जाती है। फिर सचेत होने पर मैं कहता हूँ, मेरा मन दूसरी जगह चला गया था, इस कारण मुझसे भूल हो गई। क्योंकि मन के बिना केवल शरीर और इंद्रियों से सावधानी पूर्वक काम नहीं हो सकता। अतएव मन चंचल और चल है, परंतु मैं स्थिर और अचल हूँ। मन कहीं भी रहे, कुछ भी संकल्प विकल्प करता रहे, मैं उसको जानता हूँ। अतएव मैं मन का ज्ञाता हूँ, मन नहीं हूँ। इसी तरह मैं बुद्धि भी नहीं हूँ, क्योंकि बुद्धि भी क्षय और वृद्धि स्वभाव वाली है। मैं क्षय वृद्धि से सर्वथा रहित हूँ। बुद्धि में मंदता, तीव्रता, पवित्रता, मलिनता, स्थिरता, अस्थिरता आदि भी विकार होते हैं, परंतु मैं इन सबसे रहित और इन सब स्थितियों के जानने वाला हूँ। मैं कहता हूँ, उस समय मेरी बुद्धि ठीक नहीं थी, अब ठीक है। बुद्धि कब क्या विचार रही विचार रही है, क्या निर्णय कर रही है और क्या निश्चय कर रही है, इसको मैं जानता हूँ। बुद्धि दृश्य है, मैं उसका दृष्टा हूँ। अतएव बुद्धि का मुझसे पृथक सिद्ध, मुझसे पृथकत्व सिद्ध है, मैं बुद्धि नहीं हूँ। ओम शांति शांति शांति।